Prakash Jha की Lipstick Under My Burkha को ए सर्टिफिकेट के साथ रिलीज किया जाएगा। सही सुना आपने, फाइनली इस फिल्म को इंडिया में रिलीज करने पर सेंसर बोर्ड की मोहर लग गई है। अपने रिलीज से पहले विवाद झेल रही फिल्म पर सेंसर बोर्ड की ऐसी नजर पड़ी कि फिल्म को इंडिया में बैन कर दिया गया। उस वक्त सेंसर बोर्ड ने फिल्म को बैन करने का कारण फिल्म में महिलाओं को गलत तरह से दिखाया जाना था, जो कि लोगों को गलत मैसेज दे सकता है। C B F C के फैसले के बाद फिल्म निर्देशक अलंकृता श्रीवास्तव और निर्माता Prakash Jha ने F C A T में अपील दाखिल की थी, जहां से उन्हें कामयाबी हासिल हुई और उन्होंने फिल्म को रिलीज के लिए मंजूरी दे दी। लेकिन उसके पहले फिल्म से कुछ सीन्स को हटाने और कुछ जगह पर म्यूट करने के निर्देश दिए गए हैं। Konkona Sen Sharma, Ratna Pathak शाह, Aahana Kumra और Plabita Borthakur इस फिल्म में काम कर रहे हैं और फिल्म की पूरी कहानी इन्हीं चार औरतों के इर्द गिर्द घूमती नजर आएगी, जो अपनी लाइफ को जीने के लिए छोटे-छोटे काम करके अपनी आकांक्षाओं, सपनों और इच्छाओं के लिए आजादी की मांग करती हैं। बता दें कि भले ये फिल्म इंडिया में बैन कर दी गई हो, लेकिन विदेशों के कई फिल्म फेस्टिवल्स में इन फिल्म ने खूब तारीफें बटोरी हैं। अब देखना होगा कि फाइनली इतने विवाद के बाद रिलीज होने पर फिल्म इंडिया में लोगों को कितनी पसंद आती है।